हेलो फ्रेंड्स, नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे House Keeping Supervisor job के बारे में। आज इस वीडियो में देखेंगे कि House Keeping Supervisor job आखिर होता क्या है, House Keeping Supervisor का जॉब की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होता है, यानी अगर आप कहीं पे भी हाउसकीपिंग का सुपरवाइज़र बन जाते हैं, उस जॉब को करते हैं, तो आपको वहाँ पे कौन-कौन सी जिम्मेदारियाँ निभानी पड़ती है। साथ ही में हम बात करेंगे अगर आप हाउसकीपिंग का सुपरवाइज़र बनना चाहते हैं तो आपके पास कौन-कौन सी एक्सपीरियंस होना चाहिए, उसके साथ-साथ कौन-कौन सी स्किल्स होना चाहिए। साथ ही में हम बात करेंगे अगर आप House Keeping Supervisor बनना चाहते हैं तो आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन कितना होना चाहिए। उसके अलावा हम बात करेंगे अगर आप कहीं पे भी एज ए सुपरवाइज़र काम करते हैं, चाहे वो होटल इंडस्ट्रीज़ में हो और चाहे वो बड़े-बड़े सोसाइटीज़ में भी क्यों ना हो, तो वहाँ पे भी अगर आप एज ए सुपरवाइज़र काम करते हैं तो वहाँ पे आपको कितना सैलरी मिल सकता है मंथली या फिर एनुअली। उसके अलावा गाइस हम लास्ट में बात करेंगे अगर आपको सुपरवाइज़र बनना है और कहीं पे आपको काम करना है तो आप कहीं पे भी, चाहे वो होटल इंडस्ट्रीज़ हो चाहे वो बड़े सोसाइटीज़ क्यों ना हो, तो वहाँ पे आप किस तरह से जॉब अप्लाई कर सकते हैं। तो इन्हीं सारे तमाम इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे आज के इस वीडियो में। सो गाइस आपको रिक्वेस्ट है इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, वीडियो थोड़ा लेंदी हो सकता है क्योंकि आपको देना है मुझे पूरा यानी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। तो चलिए गाइस आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट है, आप लोगों में से जो लोग भी इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या फिर इस चैनल पर नए विजिट किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस परिवार का हिस्सा भी बने रहिए। सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं थोड़ा मोटिवेशन मुझे मिल जाए, यानी अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिल जाता है और आपके सपोर्ट और प्यार का मुझे सख्त ज़रूरत है, तो इसीलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस परिवार का हिस्सा ज़रूर बने रहिए। तो फ्रेंड्स चलिए अब जान लेते हैं कि House Keeping Supervisor आखिर होता कौन है। अब देखिए इसका अगर मैं शॉर्ट डेफिनेशन दूंगा तो मैं बस यही कहूँगा कि जो सुपरवाइज़र होता है, हाउसकीपिंग का सुपरवाइज़र होता है, वो एक ऐसा जिम्मेदार पर्सन होता है सोसाइटी या फिर बड़े होटल्स में जो लोग भी हाउसकीपिंग वाले जो लोग भी काम करते हैं साफ़ सफाई का, तो उन सारे स्टाफ्स को मैनेज करना, उन सारे स्टाफ्स को काम देना, उन सारे स्टाफ्स कैसे काम करते हैं, उन सारे चीज़ों को ध्यान जो रखता है, जो इंसान ध्यान रखता है उन सारे चीज़ों का, तो उसी को कहते हैं House Keeping Supervisor. अब देखते हैं गाइस कि जो House Keeping Supervisor होता है उनका मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होता है। अब देखिए रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है, बहुत सारे जिम्मेदारियां उनको निभानी पड़ती है। अब देखिए जैसा जैसा आपका प्रमोशन हो जाता है कहीं भी सेक्टर में, आप जैसे जैसे बड़े बन जाते हैं तो आपका जिम्मेदारियां भी बढ़ती जाती है और आपका सैलरी वगैरह भी बढ़ती जाती है। तो ठीक इसी तरह जब आप हाउसकीपिंग का काम करते हैं और वहाँ पे आप एक्सपीरियंस करके आप सुपरवाइज़र बन जाते हैं तब भी क्या होता है, आपका जिम्मेदारियाँ बढ़ जाती है। तो House Keeping Supervisor का जो सबसे बड़ा जिम्मेदारी होती है कि स्टाफ लोगों को काम देना होता है। जो लोग भी स्टाफ सुबह आते हैं उनको हर एक को एक एक करके कहीं किसको कहाँ पे काम देना होता है, वो सुपरवाइज़र का जिम्मेदारी होती है। अब देखिए, सुपरवाइज़र को सिर्फ काम देना ही काम नहीं होता है, उनका काम और भी रहता है कि लाइक कहीं पे भी अगर किसी पर्सन को आपने काम दे दिया तो वो कैसा काम कर रहा है, स्टाफ लोग कैसे काम करें, सारे लोग कैसे काम करें, उन चीज़ों का भी आपको निगरानी रखनी पड़ती है अगर आप सुपरवाइज़र हो तो। उसके अलावा जो दूसरा रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जो, जो भी हाउसकीपिंग का स्टाफ रहेंगे उनका शेड्यूल तैयार करना रहता है, उनका शिफ्ट भी तैयार करना रहता है। अब देखिए, शेड्यूल और शिफ्ट को मैं अच्छी तरह से समझा देता हूँ। अब देखिए, मान लीजिए आपके अंडर, आपके अंडर अगर दस हाउसकीपिंग का वर्कर है तो आपको क्या करना है कि शिफ्ट के वाइज, लाइक किसको सुबह बुलाना है, किनको, अ, शाम को बुलाना है, तो इन सारे किसको कहाँ पे भेजना है, कौन सो, कौन सी सेक्टर में किनको भेजना है, तो ये सारे चीज़ें आपको देखना पड़ता है। यानी ओवरऑल अगर हम कहेंगे जो, जो भी स्टाफ आपके अंडर काम करेंगे तो उन सारे स्टाफ का शिफ्ट का शेड्यूल भी आपको करना पड़ता है। उसके अलावा House Keeping Supervisor का जो अगला रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि कभी-कभार उनको जो है स्टाफ को भी हायरिंग करना पड़ता है। अगर कोई भी नया स्टाफ आते हैं तो उनको भी वो क्या करना पड़ता है, सारे चीज़ें उनको ट्रेनिंग भी देना पड़ता है उनको, लाइक किस तरह से कौन सा इक्विपमेंट यूज़ किया जाता है, किस तरह का सोसाइटी का क्या रोल है, या फिर अगर आप होटल इंडस्ट्री में हो तो होटल का क्या-क्या पॉलिसीज़ है, तो उनके बारे में भी सारे चीज़ें उनको सिखानी पड़ती है जो लोग भी नए नए स्टाफ आते हैं। अब उसके अलावा जो अगला रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है वो होता है कंप्लेन झेलना। अब ये भी एक जिम्मेदारी होती है। अब देखिए, इसके बारे में हम और भी डिटेल में बात करते हैं। अब देखिए, लाइक मान लीजिए आपके अपने दो स्टाफ को किसी भी एक सेक्टर में, किसी भी स्पेसिफिकेशन प्लेस में भेजा है काम के लिए। अब वहाँ पे अगर काम अच्छा नहीं होता है, कुछ उल्टा सीधा काम हो जाता है, और वहाँ पे जो ओनर रहता है, जो, जो एचआर रहेंगे या फिर जो भी बड़े लोग रहेंगे, उनको अगर सेटिस्फाइड नहीं कर पाते हैं तो ऐसे केसेस में कंप्लेन आता है। तो अगर आप सुपरवाइज़र हो तो आपको ये कंप्लेन भी झेलना पड़ता है। लेकिन आपको सिर्फ कंप्लेन झेलना नहीं होता है, उस चीज़ को आपको अच्छी तरह से टाइमली आपको रिस्पॉन्स भी देना पड़ता है। उस प्रॉब्लम, जो भी प्रॉब्लम हुआ है वहाँ पे उस प्रॉब्लम को आपको सॉल्व भी करना पड़ता है। अब House Keeping Supervisor का जो अगला रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है वो, वो, वो भी बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। अब ये क्या है, ये है आपका इन्वेंटरी मैनेज करना। यानी हाउसकीपिंग काम के लिए अगर आप होटल इंडस्ट्रीज में काम कर रहे हैं, चाहे आप बड़े सोसाइटी का हाउसकीपिंग का सुपरवाइज़र हो, तो वहाँ पे क्या करता है, जो भी सामान वगैरह लगता है, जो भी हाउसकीपिंग का इक्विपमेंट हो, चाहे वो किसी भी तरह का लिक्विड हो, सर्फ हो, जो भी सामान वगैरह जो भी वहाँ पे रिक्वायरमेंट होता है सामान का, उन सारे सामानों का आपको इन्वेंटरी भी रखना पड़ता है। लाइक कौन सा सामान है, कौन सा सामान नहीं है, कौन सा सामान मंगवाना है, बाहर से क्या मंगवाना है, क्या कुछ करना है, वो सारे जिम्मेदारियाँ होती है एक सुपरवाइज़र के ऊपर। अब देखिए इन सारे जिम्मेदारियों के अलावा भी और एक जिम्मेदारी होती है, लाइक जो लोग भी स्टाफ सुबह काम पे आते हैं, आपके अंडर जो भी हाउसकीपिंग का स्टाफ काम करते हैं, उन सारे स्टाफ को आपको क्या करना है, सामान भी प्रोवाइड करना पड़ता है। जो भी जहाँ पे काम करने के लिए जाते हैं या फिर आप भेजते हैं वहाँ पे, तो वहाँ पे कौन-कौन सी सामान की ज़रूरत होता है उसके हिसाब से आपको सारे जो सामान होते हैं वो आपके स्टाफ जितने भी रहे के आपके अंडर, उनको सारे सामान आपको प्रोवाइड, प्रोवाइड करना पड़ता है। तो ये भी आपका जिम्मेदारी होती है। तो फ्रेंड्स, जिम्मेदारियाँ या फिर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में हमने आपको डिटेल में बता दिया। अभी हम बताते हैं आपको कि इस जॉब को करने के लिए आपके पास क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए। अब देखिए वैसे तो उतना ज़्यादा क्वालिफिकेशन अगर नहीं है तो भी चल जाता है, लेकिन इस जॉब के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन आपका होना चाहिए हाई स्कूल का डिप्लोमा। अगर आप आपके पास हाई स्कूल का डिप्लोमा है तो इस जॉब के लिए आप पूरी तरह से एलिजिबल हो जाते हैं। वही अगर हम स्किल्स की बात करेंगे तो इस जॉब के लिए आपके पास बहुत ही तगड़ा स्किल्स होना चाहिए, क्योंकि ये जो सुपरवाइज़र का जॉब होता है ना गाइस, वो बहुत ही जिम्मेदारी वाला काम होती है। बहुत सारे चीज़ें, बहुत सारे जो, जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है वो तो निभानी पड़ती है। उसके लिए आपके पास बहुत सारा स्किल्स का ज़रूरत होता है। अब देखिए जो पहला स्किल्स होना चाहिए आपके पास वो है टीम मैनेजमेंट स्किल्स। अब देखिए ये जो स्किल्स होना है ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि आप जब भी सुपरवाइज़र बन जाते हैं तो आपके अंडर क्या होता है, दस लोग काम करते हैं, पंद्रह लोग काम करते हैं, पचास लोग भी काम करते हैं, सौ लोग भी काम करते हैं, तो एक बहुत बड़ा टीम बन जाता है। तो वहाँ पे आपको एज अ टीम लीडर भी आपको काम करना पड़ता है। तो इसीलिए सबसे जो मेन स्किल्स का ज़रूरत होता है वो होता है टीम मैनेजमेंट का। अब अगला जो स्किल है वो है कम्युनिकेशन स्किल्स। अब ये स्किल्स इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि मान लीजिए आप सौ लोग, सौ लोगों का एक टीम है और इस सौ लोगों का टीम में आप अकेला सुपरवाइज़र हो तो आपको सारे लोगों को मैनेज करना पड़ता है। तो इसीलिए ये स्किल्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। लेकिन अगर आपके पास कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं रहेंगे तो आप इन सारे सौ लोगों को आप कैसे मैनेज कर पाएंगे। तो इसीलिए इस जॉब को करने के लिए आपके पास अच्छा खासा यानी तगड़ा कम्युनिकेशन स्किल्स भी होना चाहिए। अब जो अगला स्किल्स होना चाहिए आपके पास वो है आपका वेराइटी ऑफ एच के इक्विपमेंट्स को यूज़ करना। अब देखिए ये एच के इक्विपमेंट्स क्या होता है। अब देखिए जो भी हाउसकीपिंग का इक्विपमेंट्स होती है ना, लाइक अभी क्या है, अभी जो है बहुत सारे टेक्नोलॉजी भी आ गए, बड़े-बड़े कंपनियां जो है वो हाउसकीपिंग का काम करवा रहे हैं। अब वहाँ पे क्या होता है, अभी जो है कि बहुत बड़े-बड़े मशीन भी आ गए हैं, बहुत सारे नए-नए इक्विपमेंट्स भी आ गए हैं। तो अगर आप सुपरवाइज़र हो तो आपको इन सारे इक्विपमेंट्स को किस तरह से यूज़ करते हैं उसका भी सारे चीज़ें आपको आना चाहिए। अब अगला जो स्किल्स का रिक्वायरमेंट होता है वो होता है टाइम मैनेजमेंट स्किल्स। तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा गाइस और भी स्किल्स का ज़रूरत होता है लाइक डिसीजन मेकिंग और प्रॉब्लम सॉल्विंग। तो इन सारे चीज़ों का भी स्किल्स होना चाहिए। लाइक आपको कहीं पे भी डिसीजन लेना होता है तो आपको तुरंत डिसीजन लेने का क्षमता होना चाहिए। कोई भी प्रॉब्लम आना आते हैं तो उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व करने का भी क्षमता होना चाहिए। सो फ्रेंड्स, अभी हम बात करते हैं अगर आप House Keeping Supervisor का जॉब करते हैं तो आपका क्या सैलरी होती है। अब देखिए, जो सैलरी होते हैं वो मैं आपको एक्सपेक्टेड या नहीं एस्टिमेटेड सैलरी आपको बता रहा हूँ। जो मैं आपको सैलरी अभी बता रहा हूँ वो आगे भी मतलब ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, लेकिन एक House Keeping Supervisor का जो एस्टिमेटेड सैलरी शुरू हो जाती है वो लगभग बाईस हज़ार से लेकर तीस हज़ार तक शुरू हो जाती है। अब बाईस हज़ार से लेकर तीस हज़ार तक आप as a housekeeping supervisor कमा सकते हैं आराम से। तो उसके हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हैं आपका एनुअल इनकम कितना होगा। तो फ्रेंड, चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि अगर आप House Keeping Supervisor बनना चाहते हैं उसके लिए आपके पास क्या एक्सपीरियंस होना चाहिए। अब देखिए, अगर आपको सुपरवाइज़र बनना है तो एटलीस्ट आपके पास छः से लेके साल भर का एक्सपीरियंस होना चाहिए एज आ हाउसकीपिंग स्टाफ। तो अगर आप हाउसकीपिंग स्टाफ में एक साल काम किया है या फिर छः महीना काम किया है और आपके पास वो सारे एबिलिटी है, आपने सारे चीज़ें सीखा है, तो इस ये जितना भी एक्सपीरियंस होता है ना, इस एक्सपीरियंस के तौर पे भी आप जो है सुपरवाइज़र बन सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी बारी आती है अगर आप किसी भी होटल इंडस्ट्रीज़ में या फिर बड़े सोसाइटी में House Keeping Supervisor का जॉब करना चाहते हैं तो आप किस तरह से जॉब अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए, जॉब अप्लाई करने के लिए बहुत सारे तरीका होता है जो मैं हर वीडियो में बताता हूँ कि ऑनलाइन एक प्लेटफॉर्म होता है जहाँ पे आपको बहुत सारे वैकेंसीज़ का इन्फॉर्मेशन मिल जाता है। इस तरह से आप जो है जॉब अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप डायरेक्टली किसी भी सोसाइटी का जो भी एग्जिस्टिंग जो भी, जो भी हाउसकीपिंग डायरेक्टर रहता है उनसे आप बात करके भी जॉब अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप होटल इंडस्ट्रीज़ में जॉब अप्लाई करना चाहते हैं तो डायरेक्टली आप एचआर डिपार्टमेंट से बात करके आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। सो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि गाइस अगर आप एज ए सुपरवाइज़र काम करना चाहते हैं हाउसकीपिंग का तो आपको कौन-कौन सी स्टेप्स लेना पड़ता है, क्या-क्या जिम्मेदारियाँ निभानी पड़ती है। सो गाइस, मैंने इस वीडियो में जो भी आपको इन्फॉर्मेशन दिया है वो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप कुछ भी पूछना चाहते हैं तो बेफिक्र होकर मुझे कमेंट कीजिए, मैं वहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट रिप्लाई ज़रूर दूंगा। सो गाइस, वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को तहे दिल से धन्यवाद।